Hello what's up guys, my name is Vinod Bahadur Thapa and आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करना चाहूँगा मेरे ऑसम चैनल Thapa Technical पे। एंड बताना चाहूँगा गाइस आज को बहुत ही ज़्यादा ऑसम होने वाला है बिकॉज आज हम देखने जा रहे हैं how to enable dark mode in React JS. जी हाँ गाइस, तो आप में से बहुतों ने बहुत बार ये वीडियो देखा होगा जहाँ पे सिंपली एक बटन होता है, टॉगल बटन हम सिंपली उसको भी कह सकते हैं, जहाँ पे अगर उस पर हम क्लिक करते तो Dark Mode बेसिकली ये Light थीम आ गया एंड अगेन क्लिक करता हूँ तो डार्क थीम या Dark Mode आ जाता है। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि आप रिएक्ट में किस तरीके से ये जो functionality है इसको इंप्लीमेंट कर सकते हो। ऑल राइट गाइस, अब हम बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले बताना चाहूँगा गाइस, कल ही के दिन मैंने बहुत ही ऑसम कंप्लीट HTML ट्यूटोरियल के ऊपर वीडियो अपलोड किया, अभी तक चेकआउट नहीं किया तो जरूर चेकआउट कीजिएगा। एंड साथ ही साथ कंप्लीट फ्रंट एंड डेवलपमेंट के ऊपर एक ऑसम वेबसाइट बनाए, दोनों के दोनों का जो सोर्स कोड है बिल्कुल फ्री है, जरूर चेकआउट कीजिएगा, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो अब मैं आपको सीधा ले चलता हूँ अपने VS Code editor पे एंड आप देख सकते हो कि गाइस यहाँ पे मेरा ये जो main app dot JS file है वो ओपन हो रखा है। एंड मैं इतना आपसे एज्यूम कर रहा हूँ कि आपको बेसिक जो रिएक्ट जैसे उतना तो आता ही है कि एक सिंपल ऐप कैसे क्रिएट करना है, फाइल्स वगैरह वगैरह, ठीक है। तो आप अपना एक फाइल क्रिएट कर लीजिएगा, सिंपल ऐप क्रिएट कर लीजिएगा रिएक्ट जिसमें। And if you don't know how to create तो गाइस बिल्कुल टेंशन मत लीजिए। तो गाइस मैंने already React in one video के ऊपर कंप्लीट वीडियो अपलोड किया, इसको भी जरूर चेकआउट कीजिएगा, बहुत ऑसम है, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ऑलराइट गाइस, तो देखिए सोर्स पे आइएगा, राइट क्लिक, एक न्यू फाइल क्रिएट कर रहा हूँ, कंप्लीट एकदम स्क्रैच से होगा, सिर्फ CSS को छोड़ के। फंडा मैं अब भी आपको बताता हूँ यहाँ पे क्या होगा, मैं लिख देता हूँ इस तरीके से और dark mode dot J S, this is it, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आ चुका हूँ, React arrow function component with export, this is it, ये मेरा काम हो गया। तो गाइस सिंपली आपको कंट्रोल एस सेव कर देना, ऑटोमेटिक ये सब कुछ हो जाता है, ठीक है। अभी के टाइम में तो ये लिखने की भी हमें कोई बिल्कुल नीड नहीं है, दिस इज इट. इसको मैं हाइड कर देता हूँ। मैं गाइस जल्दी से एक बार आपको इसका फंडा बता देता हूँ कि ये किस तरीके से काम कर रहा है, ठीक है। देखिए ये बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, एक कंप्लीट वेबसाइट आप चाहो तो एक कंप्लीट वेबसाइट या सिंपल कोई भी एक लेआउट पेज क्रिएट कर सकते हो। एंड हमें इसमें एक चीज़ ये देखना है कि द मोमेंट में किसी एक बटन पे, फिलहाल मैं अपने एक बटन पे क्लिक करता हूँ, द मोमेंट इस पर मैं क्लिक करता हूँ तो बेसिकली बैकग्राउंड का कलर चेंज हो रहा है। ध्यान से देखना, ये जो टेक्स्ट है, लोगो एंड देन मेन्यू, ये फिलहाल अभी ब्लैक है एंड मेरा ये जो पैराग्राफ है वो फिलहाल अभी ब्लैक है। बट द मोमेंट इस बटन पे मैं जब क्लिक करूंगा, बटन भी ब्लैक है, बट द मोमेंट इस पे मैं क्लिक करता हूँ तो बटन का कलर देखो गाइस, जो हमारा मेन हेडिंग का कलर आ गया उसका as a background, background colour एक अलग ही आ चुका है। एंड ये जो मेरा टेक्स्ट थोड़ी देर पहले जो ब्लैक था वो वाइट हो गया है। एंड अगेन ये जो भी मेरे लोगो, मेरे मेन्यूज जो ब्लैक थे वो कुछ अगेन ये वाला जो कलर है वो आ गया वहाँ पे। तो बहुत सिंपल है ये समझना कि dark mode is nothing but one click and आपको उस एक क्लिक में CSS का जो प्रॉपर्टी उसको चेंज करना है, that's it. And I hope आप समझ चुके होंगे। तो बेसिकली ये 90% खेल पूरा CSS का है, 10% आपका जावास्क्रिप्ट, बट हम रिएक्ट में काम कर रहे हैं तो स्टेट एंड यूज इफेक्ट उसका हमें काम लगेगा, बस दिस इज इट, ठीक है। फंडा आई होप आपको पता चल गया होगा, तो आप इसको एक बार खुद से ट्राई जरूर कीजिए अब भी क्या अभी। तो देखिएगा इसमें क्या करता हूँ, यहाँ पे सिंपली चलता हूँ। तो सबसे पहले तो ये जो पूरा एक कंप्लीट लेआउट है वो मुझे क्रिएट करना पड़ेगा एंड ये सिंपल है क्योंकि ये it's like your HTML only JSX आप बोल सकते हो। तो मैं जल्दी से यहाँ चलता हूँ ठीक है। एंड मैं यहाँ पे सिंपल रिएक्ट फ्रेगमेंट क्रिएट कर लेता हूँ, परफेक्ट, ठीक है। इसके अंदर गाइस देखो क्या ही क्रिएट करना है मुझे, एक नैव बार, मेरा एक right side, basically left side में मेरा कुछ टेक्स्ट एंड राइट साइड में एक इमेज, सिंपल। एंड ये जो लेआउट है आप इसको कैसे क्रिएट कर सकते हो, मैंने ऑलरेडी अपना जो फ्रंट एंड डेवलपमेंट है उसमें बता चुका है, तो जरूर चेकआउट कर लीजिएगा, ठीक है। तो गाइस मैं जल्दी से क्या करता हूँ, यहाँ पे मेरे पास कुछ कोड उसको पहले मैं कॉपी कर लेता हूँ, क्योंकि इसमें कुछ ऐसा है नहीं जो मैं आपको बताऊँ, you know ये आपको ऑलरेडी मालूम है। मैंने एक हेडर लिया, we have a anchor tag, simply logo, and then एक नैव एलिमेंट ली, and then U L, U L के अंदर तीन L I, this is it. Alright guys, तो आप देख सकते हो कि मैंने सिंपली इसको कॉपी पेस्ट कर दिया है, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे चलता तो यहाँ पे आपको कुछ दिखाई नहीं देगा, क्योंकि जो फाइल जस्ट मैंने क्रिएट किया कंपोनेंट उसको अभी तक मैंने कहीं पे ऐड नहीं किया, ठीक है। तो मैं जल्दी से मेरा जो app dot J S file है दैट इज़ ओवर हियर, यहाँ पे मैं चलता हूँ। ऑलरेडी ये जो दिखाई दे रहा है उसको मैंने ऐड करके रखा था। तो यहाँ पे मेरा जो वो Dark Mode है समथिंग, राइट, यहाँ पे आप Dark Mode देख सकते हो, उसको मैं इस तरीके से रख देता हूँ, बेसिकली उसी के नीचे आ जाना चाहिए। एंड यहाँ पे अगर मैं चलता हूँ तो बता रहा है dark mode dot J S does not match. Okay ठीक है, अब मैच नहीं कर रहा तो एक बार देख लेते हैं dark mode. And all right guys, actually M capital होगा यहाँ पे, बाकी आई थिंक बाकी तो कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। Dark Mode एंड अच्छा ये डी भी स्मॉल होना चाहिए, चलो ठीक है। यहाँ पे तो आप अगर देखो सिंपल एक ही इंपोर्ट जो आप कर रहे हो ना डिफॉल्ट वाला, तो आप नाम कुछ भी लिख सकते हो, बट जो फाइल का नाम है वो एग्जैक्ट होना चाहिए, ठीक है। So I think small D and capital M, all right perfect. देखो नीचे हमें मिल चुका है। अगर मैं इस तरीके से करूँ तो गाइस वो भी काम कर रहा है, बट चलो कोई नहीं। अब मैं एक काम करता हूँ, जो मेरा टॉगल मोड है उसको मैं हटा देता हूँ, उसकी मुझे नीड नहीं है। तो अब आपको सिर्फ इतना दिखाई दे रहा है, ठीक है। एंड उसी तरीके से अगर मैं आपको बताना चाहूँ, यहाँ पे we have a main section, इसको भी मैं कॉपी कर लेता हूँ यहाँ पे, ठीक। इस पर मैं चलता हूँ, sorry not over here, over here, and boom guys. तो आप देख सकते हो गाइस मेरा जो मेन टैग है बेसिकली एलिमेंट है उसको ऐड कर दिया। Then we have a section, ठीक है। एंड यहाँ पे जो क्लास नेम इसकी कोई बिल्कुल भी नीड नहीं है हमें। अगर यहाँ पे लेके चलो एक डीप लिया है, ठीक है। ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ गाइस, वीडियो ऑलरेडी अपलोड है, आप प्लीज चेकआउट कर लीजिएगा, लिंक टॉप पे देख सकते हो। सिंपल है, एक डीप, ये मेरा दूसरा डीप। सिंपली मैंने ये जो ग्रिड है एंड ग्रिड टू कॉलम से एक को लेफ्ट में कर दिया, एक को राइट में कर दिया। We have a H one heading paragraph, एक एंकर टैग है एंड सेकंड वाले में सिर्फ एक इमेज है। तो वो कुछ आपको इस तरीके से दिखाई दे रहा है। देखो ऑलरेडी मैंने जो स्टाइल पहले से कर चुका है, क्योंकि सिर्फ सी एस एस से कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। लेकिन अब अगर इस पर मैं क्लिक करता हूँ तो कुछ हो नहीं रहा। अभी प्रीवियस जब मैं आपको दिखा रहा था इस पर क्लिक करने पे पूरा वो as a dark mode and then light theme पे वो टॉगल हो रहा था, राइट, बट अब नहीं हो रहा। तो कैसे होगा, देखो it's super duper easy, funda simple है, मुझे इस पर क्लिक करना है and background I mean C S S के थ्रू प्रॉपर्टी चेंज करनी है और कुछ नहीं करना है। तो अब इस पर सबसे पहले मुझे क्लिक करना है, इट मीन्स कि मेरा ये जो एंकर टैग इस पर मुझे क्लिक करना है, ठीक है। एंड ऑब्वियस कैसे क्लिक करोगे, onClick आपको लिखना पड़ेगा इस तरीके से, onClick, ठीक है। तो मैं क्या कर रहा हूँ यहाँ पे फैट एरो फंक्शन, एंड जब इस पर कोई करेगा क्लिक तो मुझे एक फंक्शन को कॉल करना है, उसका नाम मैं दे देता हूँ Toggle theme. इस तरीके से आप कुछ भी नाम दे सकते हो, दिस इज इट, ठीक है। चलो इतना मेरा काम हो गया है। मैं अब एकदम टॉप पे चलता हूँ ठीक, रिटर्न के नीचे एंड ऊपर मैंने कुछ भी लिखा नहीं है, तो मैं यहाँ पे कॉन्स्ट मेरा जो Toggle theme है, ऑल राइट सजेशन नहीं आता है, toggle theme will be equal to fat arrow function, already इसके ऊपर वीडियो अपलोड कर चुका हूँ, ठीक है। अलर्ट करके देखे कि अलर्ट होता है, यहाँ पे हाई लिख देता हूँ, कंट्रोल एस सेव, एंड अगर इस पर मैं क्लिक करता हूँ तो हाई मुझे दिखाई दे रहा है। इट मीन्स कि इस पर अगर मैं क्लिक कर रहा हूँ तो ये जो फंक्शन है वो कॉल हो रहा है, ठीक है। अब मुझे करना ये है ना, एक सिंपल मैं आपको फंडा बताता हूँ, ठीक है। क्लिक करने पे मुझे बैकग्राउंड की प्रॉपर्टी चेंज करनी है, बेसिकली सीएसएस की प्रॉपर्टी चेंज करनी है और कुछ नहीं। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा कि मेरा ये जो अब मैं आपको बताता हूँ, यहाँ पे मैं चलता हूँ, we have our main public folder के अंदर index dot H T M L file, इसके अंदर हमारा मेन एच टी एम एल file है, बेसिकली वेब को वही समझता है। सो एक चीज़ आप ध्यान से देखो, ये जो मेरा बॉडी है, ठीक है, इस बॉडी के अंदर ये जो क्लास आपको दिखाई दे रहा है ये क्लास आपके में नहीं होगा क्योंकि ये मैंने ऐड किया है। तो आपको एक क्लास ऐड करना है, ऑब्वियसली क्लास एंड आईडी में आपको डिफरेंस मालूम है। एंड ये जो Light थीम मैंने यहाँ पे लिखा है ना, आपको भी सेम यही लिखना है। अब मुझे बस करना ये है कि Light थीम फिलहाल अब ये जो कुछ आपको दिख रहा है वो Light थीम है, ठीक है। Light थीम में इसका कलर क्या होगा, बैकग्राउंड का कलर क्या होगा, बटन का कलर क्या होगा, ये जो टेक्स्ट लिखा है, ये जो एंकर टैग है, जो लिंक्स है उनकी कलर क्या होगी, वो सब कुछ आपको मेंशन करना है। एंड अगेन जब मैं इस पर कर दूंगा क्लिक, तो ये जो क्लास है इंस्टेड ऑफ Light थीम मुझे इसको डार्क थीम में कन्वर्ट कर देना है, चेंज कर देना है। सो, मुझे टॉगल बेसिकली बटन को क्लिक करने पे टॉगल क्या करना है, ये जो बॉडी के अंदर जो मैंने क्लास लिखा Light थीम को डार्क थीम, अगेन क्लिक किया तो डार्क से Light, मुझे इसको टॉगल करना है, सिंपल, ठीक है। अब मैं आपको आपका सीएसएस दिखाता हूँ, app dot C S S over here. तो गाइस आप देख सकते हो मैंने ऑलरेडी मेरा dark theme and then my light theme, तो आप देख सकते हो मेन हेडिंग, मेन हेडिंग, ये जो बेसिकली दिखाई दे रहा है ये बेसिकली वेरिएबल्स है, सीएसएस वेरिएबल्स। ऑलरेडी इसके ऊपर वीडियो अपलोड कर चुका हूँ, बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, ठीक है। इसका बस फायदा ये कि कल के दिन मेन हेडिंग में जो कलर मैंने जहाँ पे भी ऐड किया होगा, एक ही बार मैं यहाँ पे अगर चेंज कर दूंगा सब जगह चेंज हो जाएंगे, ठीक है। तो देखो डार्क थीम में जो मेन हेडिंग है वो मेरा ये होने वाला है एंड Light थीम में भी दोनों सेम है, बट मेरा जो पैराग्राफ का कलर है डार्क थीम में वो वाइट है, बट Light थीम में वो कलर चेंज हो जा रहा है। उसी तरीके से ये जो बटन बैकग्राउंड कलर जो आपको दिखाई दे रहा है, आप बहुत क्लियरली देख सकते हो कि मेरे डार्क थीम में वो ये है, बट मेरा जो Light थीम है उसमें ब्लैक है। बटन का टेक्स्ट का कलर इधर व्हाइट है, यहाँ पे भी व्हाइट है। बैकग्राउंड कलर बेसिकली प्योर जो बैकग्राउंड कलर वो पूरा आप देख सकते हो डार्क थीम में ये प्योर ब्लैक नहीं बोलूंगा मैं, ठीक है, लेकिन मिलता जुलता है। एंड जो मेरा बैकग्राउंड कलर होगा Light थीम में वो ये है। तो फिलहाल अभी आपको वही दिखाई दे रहा है। तो सेम है प्रॉपर्टीज, बेसिकली जो वेरिएबल्स है बोथ आर सेम, खाली डिफरेंट हो तो उनकी जो वैल्यूज है वो, ठीक है। एंड आप देख सकते हो एच वन में कलर मैंने क्या कर दी, मेन हेडिंग। अगर डार्क थीम रहेगा तो मेन हेडिंग का कलर ये हो जाएगा, Light थीम रहेगा तो ये हो जाएगा, दोनों सेम ही है बेसिकली।
लेकिन पैराग्राफ में मैंने क्या लिखा है, पैरा कलर। अब देखो पैरा कलर यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है, तो अगर Light थीम प्रेजेंट रहा तो पैरा कलर ये हो जाएगा, अगर डार्क थीम जो है बॉडी में वो रहेगा तो पैरा का कलर ये हो जाएगा। उसी तरीके से आप देख सकते हो जो हमारा एंकर टैग लिस्ट है उसका कलर, मेरा जो बटन है उसका बैकग्राउंड कलर, एंड then जो कलर है मेन टेक्स्ट का वो ये, सेक्शन का बैकग्राउंड कलर आप देख सकते हो। बाकी कुछ नहीं है, एक हेडर का बैकग्राउंड कलर है, बाकी आई आई डोंट थिंक बाकी कुछ एक्स्ट्रा है जो आपको समझने की जरूरत है, क्योंकि वो प्योर CSS है। ऑलरेडी मैं वीडियो अपलोड कर चुका हूँ, ठीक है। एक सेकेंड, यहाँ पे दिस इज इट. बस मेक श्योर इतना करना है कि अब आपको कोई भी वैल्यू रैंडम वैल्यू नहीं देनी है, सब आपको वेरिएबल्स के अंदर ऐड करना है ताकि light theme and dark theme में जब भी हम टॉगल करें तो दोनों में से एक अप्लाई हो जाए। This is it. I hope आपको पता चल गया होगा, पूरा CSS का खेल था। तो सिर्फ डार्क थीम रहा तो ये अप्लाई हो जाएगा, Light थीम रहा तो ये अप्लाई हो जाएगा, एंड आपको लग रहा है वो माय गॉड ये कैसे चेंज हो रहा होगा, बाकी कुछ नहीं है, ठीक है। तो मेरे लिए मेन बस ये होगा कि किसी तरीके से index डॉट एच टी एम एल के अंदर ये जो क्लास है इसको मैं टॉगल कर सकूँ, दैट्स इट, ठीक है। अब हम क्या कर रहे हैं, रिएक्ट पे काम कर रहे हैं, तो रिएक्ट में तो guys we need states, right. तो मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले मैं एक यूज इफेक्ट हुक यूज कर लेता हूँ, ठीक है। ऑलराइट गाइस, तो आप देख सकते हो कि मैंने यूज इफेक्ट यहाँ पे ऐड कर लिया है। Again if you don't know what is use effect, link top पे आप देख सकते हो, जरूर चेकआउट कर लीजिएगा। बेसिकली जब भी आप अपने वेबसाइट को फर्स्ट टाइम रन करते हो, अगर आप सिंपल इस तरीके से एरे डिपेंडेंसी पास कर देते हो तो मतलब वो सिर्फ एक ही बार रन होगा, बाकी टाइम रन नहीं होने वाला, जो कि मुझे वही चाहिए फिलहाल के लिए। मैं जल्दी से यहाँ पे एक और यूज स्टेट ले लेता हूँ ताकि उस पर मेरी ये जो बॉडी का जो क्लास है dark theme and light theme उसको मैं चेंज कर सकूँ, हाँ, अल्टर कर सकूँ। देखो मैं यहाँ पे चलता हूँ, use state, all right perfect. चलो ठीक है, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ इस तरीके से, एक सेकेंड थीम लिख दे रहा हूँ, एंड यहाँ पे T capital basically camel case convention यही है। इनिशियल जो डेटा है यहाँ पे मैं गाइस यहाँ पे भी Light थीम चिपका देता हूँ, ठीक है, light theme, this is it, perfect. चलो ठीक है, तो बेसिकली ये जो थीम है वो अभी Light थीम है, ठीक है। एंड एक चीज़ मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि अब मेरा जो index डॉट एच टी एम एल है इसमें जो क्लास है मुझे इसको टारगेट करना है किसी तरीके से, मुझे ये जो क्लास है इसको गेट करना है। अब बहुत इजीली कर सकते हैं जावास्क्रिप्ट में, रिएक्ट में भी सेम वही है, ठीक है। तो उसके लिए मैं क्या करता हूँ, Dark Mode पे ये जो यूज इफेक्ट है, ठीक है, यहाँ पे मैं चलूँगा, यहाँ पे देखो मैं क्या करता हूँ, document you know basically DOM आपका डॉक्यूमेंट डॉट बॉडी लिख दीजिए डायरेक्ट, <laughs> यू नो डॉट, इसका जो बैकग्राउंड कलर नहीं, आपको सिर्फ वो क्लास नाम चाहिए ना, सो क्लास नेम हो करके होगा, this is it will be equal to, मैं यहाँ पे कर देता हूँ थीम, दिस इज इट, मेरा काम हो गया। अब ये जो आपको दिखाई दे रहा है ये जो Light थीम जो है, ऑलराइट जी हाँ, ये जो Light थीम है वो अब मैंने यहाँ पे सेट कर दी है। तो बेसिकली मेरी थीम चाहे वो Light हो या डार्क हो वो यहाँ पे चेंज हो जाएगा।
तो इन शॉर्ट मैंने इसको एक्सेस कर लिया, इसका अब मेरे पास पावर है, ठीक है। आप कह लो इसको हैक कर ली मैंने। अब खाली मुझे क्या करना है, देखो बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, ठीक है। बटन के क्लिक करने पे, बटन के क्लिक करने पे अगर इफ़ मेरा ये जो थीम है triple equal to if it is light, ठीक है, आ, Light के बदले चलो डार्क कर देता हूँ मैं यहाँ पे, डार्क थीम, इस तरीके से डार्क थीम। तो मुझे क्या करना है, मुझे माई ये जो थीम नहीं लिखूंगा मैं, अब मुझे थीम चेंज करना है ना। अगर थीम ऑलरेडी डार्क थीम है, बटन को करूँगा क्लिक तो मुझे Light थीम चाहिए, अगर Light है तो मुझे डार्क चाहिए। तो थीम को मैं कैसे चेंज करूँगा, क्योंकि थीम में मेरा पावर आ गया ना, मैंने उसको हैक कर चुका, उसकी जो वैल्यू मैंने गेट कर चुकी है थीम में है वो। तो मुझे ये जो सेट थीम जो है ये अपडेटेड फंक्शन, इसमें जाके मुझे अगर डार्क है तो Light थीम ये इस तरीके से कर देना है। क्लास चेंज कर रहा हूँ, एल्स, अब क्योंकि दो ही है ना, तो एल्स मैं यहाँ पे चलता हूँ, सिंपल if else और कुछ नहीं है। अगेन ये जो मेरा सेट थीम होगा, ऑब्वियसली अगर डार्क नहीं तो Light रहा होगा, अगर Light है तो मुझे यहाँ पे चाहिए होगा dark theme. This is it, मेरा काम हो गया, मेरा काम हो गया और कुछ नहीं करना, मुझे सिर्फ इतना ही करना था। अब यहाँ पे use state and use effect is not defined, obviously <laughs> वो तो डिफाइन ही नहीं किया हमने। अब एंड हाँ, अब हम दो को एक साथ डिफाइन करना चाह रहे हैं, यहाँ पे इंपोर्ट करें तो कर्ली ब्रेसेस देना पड़ेगा, use effect and use state. हाँ, आफ्टर the update तो React को कुछ करने की जरूरत तो पड़ती है नहीं, ठीक है। Control S save, I think अब चल जाना चाहिए। So three two one and all right, change नहीं हुआ गाइस ये। एंड ये चेंज क्यों नहीं हुआ बोलने से document dot body dot class name equal to theme, perfect, all right. एक, एक सेकेंड, आप जब यूज इफेक्ट यूज़ करते हो ना, ये जो एरे डिपेंडेंसी है तो ये मेक श्योर करता है कि आपका ये जो यूज इफेक्ट है फर्स्ट टाइम आपका पेज जब रेंडर होगा तभी ये लोड होगा, तभी ये चलेगा, उसके बाद नहीं चलेगा। बट what I need कि the moment इस पर मैं क्लिक करूँ, मैं थीम की वैल्यू चेंज कर रहा हूँ, तो मुझे सिर्फ फर्स्ट टाइम पे you know use effect को रन नहीं करना है, मुझे तब तब यूज इफेक्ट को कॉल करना है जब जब मैं इस पर क्लिक कर रहा हूँ। बेसिकली थीम की वैल्यू चेंज होगी, तो जब जब मेरी ये जो थीम की वैल्यू चेंज होगी तब तब भी मुझे ये यूज इफेक्ट को कॉल करना है। एंड मैं बेसिकली जो बॉडी का जो क्लास नेम उसको तो मैंने गेट कर ही लिया है, एंड वो फंक्शन जो वहाँ पे चलेगा ना, बटन पे क्लिक करने पे तो Toggle theme वाले फंक्शन को मैं कॉल कर ही रहा हूँ। अगर थीम डार्क थीम रहा तो Light थीम कर दो, Light रहा तो डार्क कर दो, सिंपल, एंड कुछ नहीं है। So three two one and boom guys, कितनी इजीली हमारा काम हो गया। So this is my dark mode, ये मेरा Light थीम, सिंपल देखिए। एंड ये जो कलर आप देख सकते हो अभी वाइट है, अभी ये ब्लैक हो गया। ये जो बटन का जो बैकग्राउंड कलर ब्लैक है, अभी ये देखो जो मेरा हेडिंग का कलर आ गया। तो ये तो मैंने आपको बता दिया, ये सिंपल आपका डार्क थीम Light थीम का आपको ऑलरेडी CSS पे सेट करके रख देना है सब कुछ।
एंड ये जो चीज़ था आप इसको और सिंपल तरीके से कर सकते थे, Ternary Operator बेसिकली, ठीक है। अगर थीम ये रहा, ठीक है, तो मैं इस तरीके से लिख सकता हूँ कि if it is true then ये, एल्स आप इस तरीके से इसको चिपका सकते हो। कंट्रोल एस सेव करो। फिलहाल आपको इतना कुछ, हालांकि ईजी इतना कोई बड़ी बात तो है नहीं है, लेकिन अब थोड़ा सा आपको आइडिया आ जाएगा क्या हो रहा है यहाँ पे। एंड आई थिंक इसकी भी कोई नीड मुझे नहीं पड़ेगी। एंड आई थिंक यहाँ पे bracket, alright guys this is it. तो अभी थोड़ी देर पहले जो इफ एल्स था उसको मैंने टर्नरी में चेंज कर दिया कि थीम अगर डार्क रहा तो सेट थीम लाइट कर दो, नहीं तो जो है एज इट इज़ रहने दो। तो कितनी ईजिली गाइस हमने एक यूज स्टेट देखी, हमने हमारा फंक्शन देखा with ternary operator, and then हमने यूज इफेक्ट में समझा कि किस तरीके से you know first time तो लोड करना है, साथ ही साथ थीम की वैल्यू अगर चेंज हो रही है तो भी हम इसको लोड कर रहे थे। सो, यहाँ पे चलता हूँ एंड कितनी ईजिली आपका ये जो dark mode and then light theme वाला ये जो functionality है कितनी ईजिली हमने इसको अचीव कर लिया। सो गाइस था ना आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा ऑसम। वंस अगेन अगर फिर भी आपको कहीं you know use effect थोड़ा समझने में प्रॉब्लम हो रहा है, अगर आप भूल गए अरे यार ये यूज स्टेट क्या था, you know ये Ternary Operator कैसे, ये जो फैट एरो फंक्शन क्या होता है, इस तरीके से onClick ये मैंने क्यों इस तरीके से लिखा, you know, तो ये सब कुछ अगर आपको थोड़ा सा you know आप मतलब नहीं आइडिया आ रहा है, बिल्कुल टेंशन मत लीजिए, रिएक्ट के ऊपर कंप्लीट प्लेलिस्ट अपलोड कर चुका हूँ। ये जो रिएक्ट इन थ्री आवर्स है इसको भी अगर आप एक बार देख लोगे आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। So guys this is it, आज इस वीडियो के लिए इतना ही। एंड सोर्स कोड का आप बिल्कुल टेंशन मत लीजिएगा, बिल्कुल फ्री में मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा। बस इतना चाहूँगा कल की जो वीडियो है इसको जरूर चेकआउट कीजिए, बहुत ही ज़्यादा ऑसम है। एंड ये कंप्लीट रिस्पॉन्सिव वेबसाइट है तो मतलब मस्ट है आपके, मतलब मज़ा आ जाएगा, ठीक है। एंड बताना चाहूँगा गाइस अब हमारा नेक्स्ट टारगेट है वन मिलियन सब्सक्राइबर। सो अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिएगा, आपको वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करके जरूर बताना। एंड राइट साइड में एक रेड कलर का बेल आइकन एक घंटे दिखाई देगा, हिट कीजिए, क्लिक कीजिए ताकि आप डेली ऐसे ऑसम वीडियोस को मिस ना करें। So till then guys, thank you so much, take care.